आज का टोपिक है टाइपस अफ केमरा लेंसेज जो केमरा में यूस होता है जो लेंस यूस होता है वो कितने प्रकार का होता है क्या-क्या नाम है उसका बात करेंगे इस वीडियो में इस वीडियो के इंड तक देखें नहीं है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर क्योंकि हमारे आने वाले ने विडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो चलिए सुरू करते हैं देखे पहला जो lens है ओ है macro lens ओके इस टाइप अफ केमरा lens is used to create very close of macro photographs ओके ये lens तभी इस्तमाल होता है camera में जब कोई close of photo लेना है मतलब बहुत close मतलब near photo जब लेना होता है तभी ये macro lens इस्तमाल होता है फिर बात करते हैं telephoto lens telephoto lens are a type of zoom lens with multiple focus points जो telephoto lens है वो एक प्रकार का zoom lens है zoom in, zoom out हो सकता है कोई चीज दूर दिखाई दे सकता है पास दिखाई दे सकता है और ये multiple focus point में काम करता है फिर बात करते हैं wide angle lens wide angle lens आपको मालूम होगा ये large ये दिया cover करता है माल लीजे आप एक 10 लोगों का photo उठा रहे हैं तो क्या होगा उसमें 7 या 8 लोग आ रहे हैं लेकिन उस mobile के फ्रेम में उस 10 लोग आने के लिए आपको थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा या उन लोगों को थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा तो ये wide angle lens क्या होगा और किसी को पीछे जाने के जरूत नहीं पड़ेगा इस wide angle lens आप on करेंगे या लगाएंगे तो 10 लोग पुरा आ जाएंगे आपके mobile या camera के जो फ्रेम में आ जाएंगे standard lens और speciality lens ये standard lens और speciality lens जो है professional camera में यूज होता है ओके commercial purpose के लिए कोई add shooting हो रहा है तो इस लिए तो इस वीडियो में इतना इस channel को please subscribe कर देजेगा थेंक यू